नमस्कार अनुराधा जी।
नमस्कार।
आपसे बातें हो रही थी तो आपने बताया कि कैसे आपका Mussoorie आना हुआ, वो भी एक सुंदर अनुभव आपने बताया।
जी।
और उसके बाद स्कूल का एक आपका अनुभव था, एक गांव का आपका अनुभव रहा, तो उसके बारे में आप ज़रूर बताएं थोड़ा।
हाँ हाँ। अ, एक बात तो ये थी कि यहाँ आना इसलिए भी हुआ कि हम लोग तब विपश्यना ध्यान, पवन और मैं दोनों ही विपश्यना ध्यान से बहुत प्रभावित थे, बहुत उससे जुड़े थे, करते भी थे।
जी।
और ये भी लगता था कि ऐसा जो उसमें विपश्यना ध्यान में एक मैत्री ध्यान होता है, उसका उसको करना चाहिए, यानी कि हमको जो जो मिला है उसको बांटना है, उसका भाव इतना ही था।
हम्म हम्म।
तो यहाँ से ऐसा मुझे प्रतीत होता है, ऐसा लगता है मुझे कि उस समय शायद इस तरह का काम स्कूल गांव में जाके काम करने का एक भाव वहाँ से शुरू हुआ होगा, ये मैं समझती हूँ ऐसा आज।
हम्म। जी। जी। हम्म।
जब हुआ था या जब हो रहा था तब उसका उस पर ध्यान नहीं था।
जी।
तो यहाँ देहरादून की तरफ हम लोगों ने एक छोटा सा गांव चुना था, डोम गांव। उसमें भी एक प्रधान जी मिले, क्योंकि हम शहर के लोग थे, गांव देखा नहीं था।
जी।
तो ये कहा कि देखने आना चाहते हैं, उन्होंने कहा वहाँ काम शुरू कर लो। और बड़ा अजीब लगा, इतनी जल्दी कैसे काम शुरू होता है। पर वहाँ ऐसा कुछ हो गया कि वहाँ की महिलाओं ने, बड़ी ज़बरदस्त महिलाएं थी, मजबूत सी उस गांव की, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं स्कूल खोलिए, ये करिए, हम कमरा देंगे, ऐसा करके वहाँ कुल दो तीन महीने में काफ़ी कुछ उनका संगठन बना, उनसे बातें हुई महिलाओं का, और वो खुद ही हमको डायरेक्ट करें, ये पढ़ाइए, इन बच्चों को पढ़ाइए, वो स्कूल, तो एक कुछ ट्यूटोरियल, कुछ छोटे बच्चों की क्लास, इस तरह की बातें होने लगी थी।
हम्म। हम्म। जी।
तभी हमारे घर में एक दिन, एक रविवार को दूसरी तरफ के, जहां हम फिर लंबा समय हमने कम से कम काम किया, चालीस गांव में, टेहरी गढ़वाल जौनपुर ब्लॉक जिसको कहते हैं, जनपद छोटा सा, वहाँ के जो प्रधान थे, एक गांव जिसको ग्राम सभा कहते हैं, उसके प्रधान, सेंजी ग्राम सभा के, वो प्रधान जी हमारे घर आए और उन्होंने कहा हम सुन रहे हैं आप तो स्कूल खोल रहे हैं ये।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने कहा नहीं ऐसा कुछ नहीं है, सब हमारी एक उत्सुकता थी गांव देखने की।
हम्म।
तो कहने लगे नहीं तो आप आइए ना, हमारे यहाँ तो इतने गांव हैं, स्कूल ही नहीं है, आप देहरादून की तरफ क्यों जा रहे हैं, वहाँ तो बहुत सारा कुछ विकास है उनके हिसाब से, स्कूल है, उनके रोड है, हमारे यहाँ आके देखें। तो वो हमको ज़बरदस्ती उसी दिन हम चल पड़े उनके साथ, और वो दो तीन गाँव में हमको ले गए।
हम्म। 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 हम्म।
और उसमें से एक गांव का जिसमें काफ़ी नौथा था, शायद वो नौथा गांव था या जिंसी या नौथा, मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा। तो वहाँ की महिलाओं ने जैसे वहाँ गांव की महिलाएं वैसे बहुत मजबूत हैं इस तरफ की भी, और हर जगह मुझे लगता है होती हैं। महिलाओं के साथ तो उनका बहुत खुल जाता है ना, एक अपनापन है, एक अधिकार से बोलती है।
जी जी हाँ ये
क्यों? आ, मेरा तो उन्होंने हाथ पकड़ा कि अच्छा तुम कहाँ पढ़ी हो?
हाँ।
हाँ, तो मैंने कहा मैं Mussoorie में पढ़ी हूँ। Mussoorie में पढ़ी हूँ, तब तो हम तुमको यहाँ से जाने नहीं देंगे, बोली हूँ। <laughs> तुमको हमारे यहाँ।
है,
अब तो फिर उसने और उस औरत ने एक लड़का दिखाया, कह बीस साल का मेरा लड़का है, यहीं दूध बेचता है Mussoorie जाकर, और ऐसे हम लोग घर काम करते हैं, अनपढ़ है, पढ़ा कभी स्कूल नहीं गया, अन, बिल्कुल लड़का है, स्कूल नहीं गया, अनपढ़ है, और आ, उसके लिए उसको स्कूल तो चाहिए ना, हमारे बच्चे के लिए स्कूल चाहिए, और आपको इतना तो करना ही होगा, Mussoorie में आप पढ़ी हैं, आपका फ़र्ज़ बनता है, आपको करना ही है, इस तरह की एक भाव।
हाँ। हम्म। हाँ।
और जैसे जितने अधिकार से और जितनी मजबूती से उसने आँख में आँख डाल के मतलब देखा मुझे, तो वो एक जो टकराव था, एक अपराध बोध का भाव भी आया मेरे अंदर कि ऐसा तो मैंने सोचा ही नहीं कि इन, मतलब हम नाइन्टी कब एटी नाइन में आए थे इस गांव में, देखने गए, तो आज़ादी के इतने साल बाद हैं भी ऐसे गांव हैं, वो भी Mussoorie के इतने पास, दस बारह किलोमीटर या दस किलोमीटर से भी कम दूरी में Mussoorie, जहाँ स्कूल ही स्कूल हैं, और वहाँ इतने ऐसे गांव हैं जहाँ के बड़े बड़े बीस साल के बच्चे भी अनपढ़ हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और ये कैसे हुआ इस तरह का? और मुझे जैसे वो कह रही थी आपको करना है ये कर्जा, आप, आपको Mussoorie में आप पढ़िए तो कम से कम यहाँ तो खोल कुछ करिए ना, स्कूल खोलिए। और इतना ही नहीं, वो बोलने लगी जाने नहीं दूंगी आपको जब तक आप ये नहीं कहते कि यहाँ स्कूल <laughs> खोलेंगे आप।
हाँ। हाँ।
तो और कुछ एक बड़ा अजीब सा ड्रामेटिक एक बदलाव तो आया, ऐसा लगने लगा।
जी। हाँ।
हाँ, वो जो एक बाद में बात मुझे समझ आई थी कि एक आँख की शर्म होती है ना, आँख से आँख जब मिलती है तो आपको एक आँख की शर्म होती है, तो वो आँख की शर्म वाला भाव आया कि हाँ सच तो कह रही है।
हम्म। हम्म। हम्म, जी। हाँ।
ऐसे तो हम इस तरह से सोच के गए नहीं, एक उत्सुक या एक क्या कहते हैं, एक टूरिस्ट नुमा ढंग से गए थे, टूरिस्ट तो नहीं कहेंगे, लेकिन ये तो था ही कि भाई देख लें क्या हो रहा है, कैसे गांव के लोग कैसे रहते हैं, इस ढंग से गए थे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और फिर कुछ और ही हो गया कि हमको ये जिम्मेवारी लेने का उसने एक दबाव डाला। और हालांकि ये भी सच है कि उस गांव में हमने बहुत शायद बहुत सालों बाद वो स्कूल खोला, मतलब उस गांव में नहीं खोल पाए, लेकिन उस एरिया, उस इलाके में हम लोगों के स्कूल फिर शुरू हुए।
हम्म। अच्छा।
तो उसी समय और भी देखे, और वो हमारे प्रधान जी हमको ले गए थे जहाँ जहाँ हम देखते गए, और हमने कहा ये बात तो है, इस इलाके में हम वो देहरादून साइड से इस तरफ आने को राज़ी हुए, क्योंकि हमारे लिए Mussoorie में हम जहाँ रहते थे बराबर का आ, समय लगता था, गाड़ी में तो जाना पड़ता था।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
लेकिन शुरू शुरू में उन लोगों को भी लगा ये क्या शहर के लोग, मतलब शहर ही तो थे ही, गांव गाड़ी में आए हैं, ऐसे कुछ समय अपना कर रहे हैं, समय टाइम पास कहते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन वहाँ जाके उस उस जिंसी गांव या नौथा गांव में आ, उनसे जब बात हुई औरतों ने, तो ये ऐसा लगा नहीं हमको तो कुछ करना है।
हम्म। अच्छा, तो स्कूल जब आपने खोला, आप बता रहे थे कि उसके बाद का क्या अनुभव रहा? क्या बच्चों को आपने जो अ, पढ़ाने का काम किया, क्या वो सफल रहा? उसके क्या परिणाम?
हाँ, उसके वो बड़ी छोटा सा हमारे एक दो कमरे थे हमारे Mussoorie में, किराए के घर में रह रहे थे हम, और हम लोग फिर जाने लग गए, मतलब एक महीने के अंदर, इस घटना के एक महीने के अंदर उन गांव में जाने लग गए
हम्म।
और वहाँ से अर्जियाँ आने लग गई बाकायदा। जैसे मैंने कहा, एक पहले ही एक हवा ये चली कि हम लोग स्कूल खोलते हैं, जबकि ऐसा था नहीं।
अच्छा।
तो वो अर्जी होती ना बाकायदा कि हमारे लिए चिट्ठियाँ और ये, तो हमने कहा हम लोग दो हैं, फिर लोगों से भी बातचीत हुई, हम दो लोग हैं, हम कितने स्कूल खोल पाएंगे?
हाँ। हाँ। हाँ।
दस बीस तो इकट्ठे हो गए थे यहाँ, मतलब आ, उनके पत्र कि हमारे लिए करिए ये करिए ना ऐसी।
हम्म। जी। अच्छा। हम्म। जी।
तो हमने कहा ये तो हम दो लोग हैं, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं आप खोलिए, आपको हम आ, हम यहाँ के लड़के लड़कियाँ हम दे देंगे, लड़के दे देंगे, उनको आप ट्रेन करिए और हम आपको ज़मीन देंगे।
हम्म।
फिर ऐसा कुछ होने लगा कि गांव में एक तरह की प्रतियोगिता कि कोई कह रहा हम आपको ज़मीन दान देंगे, कोई कह रहा नहीं कमरा। हमने ये तो मांग की थी, हमने कहा हमारे पास कुछ नहीं है सिवाय हमारे समय के,
हम्म।
और हम दो लोग हैं, तो हम एक कमरा दीजिए और एक जो टीचर आएगा जो भी रहेगा उसके लिए होगा, और बस इतना ही था कि एक टीचर चाहिए, एक कमरा चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा, किसी ने कहा कमरा, किसी ने कहा ये दो कमरे, किसी ने कहा ज़मीन ही दे देंगे, बहुत ऐसा हो गया।
जी।
इसके मतलब बहुत ज़रूरत थी।
हम्म।
और ये भी बात है कि उस समय उत्तराखंड नहीं हुआ था, तो उत्तर प्रदेश की जो शिक्षा प्रणाली या वो सिस्टम यहीं बैठा था कि जिसमें 200 बच्चे हों दो सौ बच्चे, ढाई सौ बच्चे, तब एक स्कूल को खोलने की इजाज़त मिलती थी।
हम्म। हम्म।
तो प्लेन्स में तो ये बहुत आसान, एक गांव में ही हो जाएंगे, दस मतलब बारह सौ पंद्रह सौ लोग रहते हैं गांव में, तो एक दो सौ ढाई सौ बच्चे मुश्किल नहीं है, तो वहाँ खुल सकता है हर गांव में एक स्कूल।
हम्म। हम्म।
लेकिन पहाड़ के गांव ऐसे नहीं है, पहाड़ के गांव छोटे हैं जहाँ हम लोग हैं थे, तो दस बारह पंद्रह बीस, एक औसत गांव का साइज़ बीस परिवारों का होगा, तो बीस पच्चीस से बच्चे बढ़ते ही नहीं थे।
अच्छा। हम्म। बस।
तो छोटे स्कूलों की बहुत ज़रूरत थी,
हम्म।
क्योंकि चढ़ाई है यहाँ, उतराई है, तो जहाँ उतराई है तो चढ़ाई भी है।
हम्म।
तो छः साल का एक बच्चा अगर सरकारी स्कूल हो भी तो भी उसको तीन घंटे उसको लगते थे चढ़ के जाने में, सबसे नज़दीकी अपने ग्राम सभा के स्कूल में।
हम्म। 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 हम्म।
और ग्राम सभा के स्कूल अक्सर प्रधान के ही गांव में बन जाता था, तो सात आठ स्कूल उतने आ नहीं पाते थे। तो इस कारण से भी यहाँ ऐसा था कि अनपढ़ रहे हैं बड़े।
हम्म।
मैंने कहा वो बीस साल का लड़का, वो जो उनकी रोज़ी रोटी यहाँ Mussoorie में कुछ कुछ करके बेच के, दूध बेच के, थोड़ा बहुत काम करके, कुछ भी काम करके चल जाता था। सुबह आए शाम को गए, तो रोज़ी रोटी एक्स्ट्रा कुछ मिलना है थोड़ा बहुत खेत से हो ही जाता है यहाँ, तो ऐसा चलता था। तो इस वजह से भी उनको इतनी ज़रूरत नहीं थी। लेकिन जब तक हम आए तब तक उनकी ये हो गई थी डिमांड कि डीएम बने, पटवारी बने, हमारे भी बच्चे बने, you know.
अच्छा।
अब उनको दिखने लग गया था कि पढ़ाई लिखाई उनके लिए ज़रूरत है।
हाँ। हम्म।
तो इसलिए कुछ हम ऐसे मौके पे आए जब उन सब की वो हो गई थी इच्छा प्रबल गांव के लोगों की, और उनको लगा नहीं नहीं ये ये, ये हमारे भी बच्चे बनेंगे, आप इनको पढ़ाइए ना, ऐसा हो जाएगा वो हो जाएगा।
हम्म।
तो ये सब ऐसा काम हुआ।
जी।
तो बहुत इच्छा से उन्होंने मतलब आ, हमारे उन्नीस सौ नब्बे और पचानवे तक कम से कम तीस सेंटर हो गए थे, मतलब पाँच छः नहीं सात आठ तो प्राइमरी स्कूल और पंद्रह बीस ये छोटी बालवाड़ी, बालवाड़ी मतलब छोटे बच्चों का स्कूल, जिसमें क्योंकि वहाँ छोटे बच्चे चल के नहीं जा सकते हैं।
हम्म। जी।
और बालशाला भी एक पहाड़ में खास हम लोगों ने ही एक प्रयोग ये किया था कि जब तक वो बालवाड़ी आप समझते हैं ना, छोटे तीन साल से लेकर साढ़े मतलब साढ़े पाँच छः साल तक के बच्चे का तो बालवाड़ी होता है क्लास कक्षा एक तक, और फिर कक्षा एक से कक्षा दो तक की उसको हम एक्सटेंड करते थे, उसको बालशाला कहते थे, ताकि वो बच्चे कम से कम गांव का जो सबसे नज़दीकी प्राइमरी स्कूल है, प्राथमिक स्कूल है, वहाँ तक चल के जा सकें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये इस तरह का एक पैटर्न बना। तो हमारे नब पचानवे तक मेरे ख्याल से तीस सेंटर तो थे। ये तो छोटे मैं बता रही हूँ, लेकिन शुरुआत में ये हुआ कि उन लोगों ने हमको स्कूल के अपने लड़के लड़कियाँ दिए थे तीन चार कि आप इनको बनाइए, <laughs> टीचर बना दीजिए।
हम्म। जी। हम्म।
तो उनके साथ शुरू शुरू में हम लोग ये करते थे कि पच्चीस दिन की तो मतलब हम ही दोनों पढ़ाते थे स्कूल में जाके, एक किसी एक स्कूल में, जैसे कांडी खाल, जैसे पहले मैं बता रही हूँ ना डोम गांव में देहरादून के, हम जाते थे रोज़, और इसमें हम जाने लगे, भेडियान करके एक गांव था, वहाँ से शुरू हुआ था, तो वहाँ हम रोज़ दोनों जाते थे और पढ़ाते थे गणित, और ये पवन जी पढ़ाएंगे और मैं जो भी छोटे बच्चों के साथ मेरा पहले भी अनुभव रहा था तो मैं उनको पढ़ाती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये करते करते हमने देखा कि वो जो हमको दिए थे उन्होंने लड़के चार, तो वो हमको देखते थे, उनसे कहा था आप हमको देखिए हम कैसे पढ़ा रहे हैं।
हम्म।
यहाँ से ऐसे काम शुरू किया और उनसे कहा कि हम जहाँ रहते थे वो दो कमरों का घर Mussoorie में, तो हम पढ़ाते थे पच्चीस दिन, तो पाँच दिन हमारे महीने के अंत में, मतलब लगातार पढ़ाते थे, और पच्चीस दिन के बाद हम उनको घर में बुलाते थे अपने यहाँ।
अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म।
और पच्चीस दिन, वो पाँच दिन जो होते थे महीने के पाँच दिन, उनकी क्रैश कोर्स होता है ना, वैसा होता था।
हम्म। हम्म।
वो तो गांव के क्लास टेन पास लड़के थे, अब पास थे फेल थे वो तो एक दूसरी बात है, पर क्लास दसवीं कक्षा कर चुके थे, तो उनको हमने लिया, क्योंकि लड़कियां तो कोई भी नहीं मिली, कक्षा तीन तक ही मिली थी शुरू शुरू में, पढ़ी नहीं थी कक्षा तीन से आगे, तो कक्षा दस के लड़के लिए थे और उनको हम घर में, उनको जैसे इतना भी मालूम नहीं रहता ना पढ़ाई का कि हमको एक महीने में एक पेज पन्ने से ज़्यादा हर विषय में पढ़ना नहीं होता, पढ़ाना नहीं होता, ऐसा थोड़ी कि पूरी किताब रटा लेंगे।
हम्म। अच्छा। जी। हम्म। हम्म।
तो उसमें से एक एक पैराग्राफ से महीने के आपके ये सोचिए चार पैराग्राफ हैं, उनको वो पढ़ते भी थे, उनका उच्चारण भी फिर ठीक कराना करना होता था, उनको उसके शब्द अर्थ बहुत सरल सरल हमने मिनिमल मतलब जो एक अपेक्षा होती है स्कूल की टीचर से, वैसा उनको लायक बना दिया था।
हम्म। हम्म।
उच्चारण सही हो, फिर उसका शब्द अर्थ हो, फिर उसके वाक्य बना सकें, फिर उसके थोड़ा सवाल जवाब छोटे छोटे बना के बना, पूछ लें, ये कर लें, इस तरह की एक इतनी स्किल, इतना हुनर पाँच दिन में हो जाता था। तो यहाँ से और फिर वो फिर वो हमको देखते थे, तो तीन महीने में हमने वो तैयार भी काफ़ी हो गए थे, एक दो तो काफ़ी होशियार थे उसमें से, वो एक दो लड़के बहुत बढ़िया थे।
हम्म। हम्म।
फिर उन्होंने बहुत जल्दी पक, मतलब पकड़ लिया एक महीने में किसी ने, तो जैसे जैसे उन्होंने पकड़ा तो वैसे वैसे हमारे छः महीने के अंदर तीन स्कूल <laughs> खुल गए थे।
जी।
फिर हम मल्टीप्लाई हो गए ना।
हम्म।
ऐसा शुरुआत की बात बता रही हूँ इस तरह से।
ठीक है। हाँ।
और पैसे वैसे कुछ ना वो देते थे ना, मतलब हम हम उनको दे भी नहीं पाते थे। फिर किसी कोई आए, फिर उन्होंने बताया कि ऐसी संस्थाएं हैं जो डोनर एजेंसी हैं, आप कर सकते हैं। तो हमको तब ताजुब भी हुआ कि ऐसा भी हमारा शौक़ है ये, है ना, मतलब अपने शौक़ के लिए दूसरा कौन देगा।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
और पर उन्होंने कहा नहीं, फिर कोई आए थे, मतलब इस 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 एरिया में हमको एनजीओज़ का तब पता नहीं था, हमको इस तरह की संस्थाएं होती हैं ऐसा भी नहीं पता था। फिर हमको कहीं से मदद उन लोगों ने की भी और ये भी कहा कि अब आप रजिस्टर कराइए अपना कुछ, तब आपको पैसे वैसे भी शायद थोड़ा मिले, आप इतना कैसे करेंगे, नहीं तो डिमांड तो बहुत थी ना, कोई बिल्डिंग दे रहा है, कोई वो दे रहा है, तो आप सोच लीजिए लोगों की डिमांड थी।
हम्म। हम्म।
मतलब ये लोगों का ही हमारा जो डायलॉग उनसे हुआ ना, शुरुआत ऐसे हुई।
अच्छा। और शिक्षा मिलने के बाद, जब शिक्षा कहें या फिर साक्षरता कहें, साक्षरता मिलने के बाद उनकी क्या हालत हुई, उनके व्यवहार में क्या बदलाव आया, वो आप।
हाँ, ये ये क्या हुआ कि आ, हम तो बड़े मतलब इस बड़े वो खुश हो रहे थे कि इतनी जल्दी हो गया, तीन स्कूल, चार स्कूल, आठ स्कूल, तीस स्कूल, मतलब पाँच साल में इतना कुछ।
हाँ।
तो कई बार आते थे लोग आ, और कहेंगे अरे आप तो बहुत अच्छा कर रहे हैं, कितना बढ़िया कर रहे हैं, कितना।
हम्म।
तो आदत सी हो गई थी अच्छी बातें सुन, तारीफ़ें सुनने की कि आप तो बड़ा बहुत अच्छा कर रहे हैं।
हम्म।
यहाँ एक महिला मित्र थी, बाद में वो बड़ी अच्छी मित्र बनी, पर उसके यहाँ देवर काम करते थे Mussoorie में, वो यहाँ आती थी और उसको एक दिन आई वो यहाँ,
हम्म। जी।
इस घर के ठीक ऊपर ही रहती थी, और उसके देवर रहते थे, और वो यहाँ आई और कहने लगी मुझे आपसे बात करनी है।
हाँ। जी। जी।
और मुझे अभी भी याद है, मैं तैयार थी कि अब ये कहेगी बहुत बढ़िया, आप तो इतना अच्छे हो, लेकिन उसने ठीक उल्टी बात करी।
हाँ। हाँ।
हम्म उसने कहा देखिए आपने तो हमारे बच्चों को बर्बाद कर दिया।
हम्म। अच्छा।
तो मैंने कहा अच्छा। तो कहने लगे हाँ, हमने ही स्कूल खुलवाया, ये तो हम मानते हैं कि हम ही ने आपसे कहा खोलिए, हम ही ने, मैंने ही उनसे कहा, वो उस गांव की नहीं थी जहाँ जिस औरत ने मेरा हाथ पकड़ा था, लेकिन उसने कहा नहीं नहीं ये तो हमारी ज़रूरत थी, लेकिन हमें नहीं मालूम था।
हम्म। हम्म। हम्म।
पाँच साल में तो हमारे हर हर घर में उनके उस समय एक अनपढ़ बड़ी उम्र का लड़का या लड़की और एक पढ़ा लिखा हमारे स्कूल से निकला हुआ पाँच साल पढ़ा, मतलब पाँचवीं पास नहीं कहेंगे, पाँचवीं में पढ़ने वाला बच्चा तो हो चुका था।
हम्म। हम्म।
तो कहने लगी आपको पता है हमारा ये इन दोनों में इतना फ़र्क है, हाँ, क्योंकि हर घर में दिख रहा है ये फ़र्क, और सिर्फ ये मेरे घर की बात नहीं, वो जो हमारा बड़ा बच्चा है वो हमको मदद भी करता है, वो हमसे इज़्ज़त से बात करता है, वो हमारे काम में मदद करता है, खेती में मदद कर रहा है, काम का तो वो है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो है ये तो बोलता ही नहीं है, तो हमको बिल्कुल वो मानता है कि हम अनपढ़ हैं, हमसे ठीक सीधे मुंह बात नहीं करता है, ना हमको घर में मदद करता है, काम तो छोड़ ही दीजिए, काम का तो है ही नहीं। और हम ये भी देख रहे हैं, वो उसने ये भी कहा कि हमारे यहाँ जो गांव में आ रहे हैं ना, जो ग्रेजुएट हो गए, जो दिल्ली विल्ली जाके पढ़ भी लाए हैं, जब पढ़े भी हैं तो तो कुछ काम के ही नहीं है, तो खाली पैंट की जेब में हाथ डालते हैं और इधर उधर घूमते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो पढ़ा लिखा ना तो घर का ना घाट का वाला बात हो गई, वो काम का ही नहीं।
हम्म।
तो एक दिन मुझे याद है वो ये भी कहने लगी कि आपका भाई कुछ पूछ रही थी, तो मैंने कहा मेरा भाई तो, मेरे पिताजी तब बीमार थे, यहाँ थे, कहने लगी आपका भाई नहीं है? मैंने कहा हाँ है, लेकिन वो विदेश में है। तो कहनी हाँ बहुत पढ़ लिया होगा।
हम्म।
मैंने कहा हाँ पढ़ तो लिया था उसने बहुत, था भी बहुत।
हम्म।
कहने लगी देखिए क्या होता है, गांव का पढ़ा लिखा शहर में फिट होता है, शहर का पढ़ा लिखा गांव विदेश में फिट होता है।
हम्म। ओहो।
तो हमारे गांव का क्या होगा और फिर हमारे देश का क्या होगा। ये इतनी बड़ी बात वो औरत बोल दी।
हम्म।
उसका नाम पुलमो देवी, उसकी मैं बहुत बात करती हूँ। <laughs> तो उसने मुझे ऐसी ऐसी बात, वो कुछ थी बेबाक, जैसे ये आपने देखा होगा हमारे राजी से वेरी बोल्ड होती है ना, और कुछ सबको दुस्साहस और साहस दोनों मेरे साथ बात करने में बहुत हो जाता है <laughs> कि हम कुछ भी बोल देंगे।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो वो बोली भी कि तब तो फिर आप क्या कर रहे हैं, आपने सोचा है क्योंकि हमारा बच्चा काम नहीं कर रहा है तो कुछ तो करिए आप, ऐसा भी कहती
हाँ। हम्म। और लड़कियों का क्या बताया कि लड़के
कि आप वो अब लड़की पढ़ लिख गई। हाँ ये भी हुआ कि हम लोगों ने क्या हुआ, नई नई जो तीसरी पास चौथी पास ऐसी लड़कियों को भी लिया, बालवाड़ी चलाने शुरू की ना, तो उसमें बहुत ज़्यादा पढ़ाई तो वैसी नहीं चाहिए।
हम्म।
तो ऐसा भी एक प्रयोग किया कि क्लास कक्षा तीन थोड़ा बहुत पढ़ना लिखना भी आता है, तो उन बच्चों को मदद करती थी और वो खुद भी पढ़ती थी साथ में।
हम्म।
हाँ यहीं से एक बात कहूँ कि हमारे जितने भी टीचर थे, कोई तो छठी पास था, कोई तो आठवीं पास था, कोई तो दसवीं पास था, तो उन्होंने सब ने आगे भी पढ़ा, टीचर्स जो हैं।
हम्म। हम्म।
तो Sidh का एक खासियत ये थी कि सब जो Mussoorie में वो प्राइवेट एग्ज़ाम देते थे, तो लोग सोचते थे कि Sidh वाले जो हम लोग हैं वो असल में बड़े बच्चों को ट्यूटोरियल चलाते हैं, क्योंकि टॉप कर देते यहाँ प्राइवेट एग्ज़ाम वाले बच्चे, क्योंकि वो देखिए वो पढ़ा रहे हैं स्कूल में, हम लोगों की शिक्षा की ही बात होती थी।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
और तो प्राइवेट जो वो देते थे, मतलब हर टीचर ने अपनी योग्यता, उस साक्षरता की योग्यता कहें या औसत में जो शिक्षा की वो होती है ना, बीए किया, एमए किया, डबल एमए किया, ऐसे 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 निकल जाते थे, क्योंकि 20 साल तो सभी रहे ना हमारे साथ।
हम्म। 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 जी। हम्म।
वो जब ज्वाइन किए थे क्लास टेन में सबसे पहला ग्रुप हमारा टेन वाला था, उसके बाद लड़कियां आई तो पाँचवीं छठी, और बालवाड़ियों में तीन क्लास तीन पढ़ी भी हम लेते थे और वो पढ़ भी लेती थी।
हम्म। हम्म।
मतलब कहने का ये कि ये पूरा एक एक वातावरण था कि Sidh में आप घुसेंगे भी, अपनी पढ़ाई भी करेंगे, पूरे आगे भी बढ़ेंगे और नौकरी भी करेंगे, इस तरह का कुछ हम स्टाइपेंड देते।
हम्म।
नौकरी तो क्या थी, वो कुछ नहीं, उनको कहीं से कुछ मिलता था तो उनको दे देंगे ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, फिर हज़ार हुआ, इस तरह से थोड़ा थोड़ा बढ़ा।
हम्म।
लेकिन <clears throat> ये उनको एक प्लस पॉइंट लगता था। तो लड़कियां जैसे ही पढ़ने लग गई और पढ़ाने लग गई बालवाड़ी में, तो उन्होंने नखून बढ़ाए, पेंट किया, जो देखती थी Mussoorie देहरादून का फैशन वैशन, तो फिर वो गोबर में हाथ भी नहीं डालती थी, फिर वो खेत में काम भी करना, जैसे लड़कों ने किया उसके नेक्स्ट जो उसका राउंड में लड़कियों ने भी वो एक शुरू कर दिया।
हम्म।
तो वही बोली, वो हमारे यहाँ की एक बहुत अच्छी वो बालवाड़ी टीचर थी जो उसकी बहू बनी थी, यही पुलमो देवी की।
अच्छा, ठीक।
तो पुलमो देवी कहने लगी मेरी बहू तो क्या है, वो उसने वो लड़के को लेके भी केमटी आ गई, मतलब सड़क सड़क वाली जो गांव है वो केमटी, वो ग्राम सभा नहीं एक पंचायत है, न्याय पंचायत है।
हम्म हम्म।
तो वहाँ पर क्या है, वो बहुत सारे जो सर, छोटे मोटे जो सरकारी अफसर अफसर भी नहीं हो, जो काम करते हैं जो ग्राम लेवल के, तो वो वहाँ आके रहते थे।
अच्छा।
तो सड़क है वहाँ पर, उसका वो कहने लगी वो उसने हमारा खेत छोड़ दिया, उसने, मैं अकेली औरत, वो छाती ठोक के बोलती थी, अकेली औरत सात लोगों का आठ लोगों का खाना ज़मीन से निकाल सकती हूँ खेती करके।
हम्म।
और ये जो बहू आपकी अब बालवाड़ी में टीचर बना दिया आपने, आप इसको दे रहे हो चार सौ पाँच सौ, मान लो छः सौ भी दे रहे हैं, हाँ, इसके परिवार के लिए इतना नहीं है काफ़ी, क्योंकि इसने खेती छोड़ दी, खाना ये निकाल नहीं सकती है, इसको आप भूल गए खेती करना।
हम्म। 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 हम्म।
तो क्या आप ये बताइए, मैं मैंने अपना रोटी से सीधा संबंध जोड़ा हुआ है, हाँ, और फिर फिर मेरे को भी पलट के बोलती थी, और आपके भी दादाजी ने तो अपनी गाँव की ज़मीन तो बेच दी होगी।
हम्म। हम्म।
और मैंने हाँ ये तो है, मुझे तो याद भी नहीं है मेरे दादाजी कब खेती करते थे, बहुत साल हो गए होंगे, दादाजी की याद नहीं तो और तो छोड़ दीजिए।
हम्म।
तो कहने लगी फिर आप तो बेचारे, आपके पास तो ज़मीन है ही नहीं, है ना।
हम्म।
तो आप ये बताइए जो काम आ, फिर उसने एक बड़ी लंबी मुझे वो बताई कि देखिए आपको पढ़ाई करनी पड़ी, फिर आपने नौकरी की, फिर आपने पैसे कमाए, फिर उन पैसों से आपने जो सड़ा गला जो खाना हम घर में नहीं खाएंगे, हम बेचते हैं, जो जो जाता है बाहर उसको खाया, फिर उससे आप बीमार हुए, और जो बचे खुचे पैसे थे वो डॉक्टर को आपने ठीक होने में दिए।
हम्म। हम्म।
और हम लोग ये मानते, वो औरत बोलती तब, मैं एट्टी नाइन की बात बता रही हूँ, नब्बे की नब्बे की, कि हम डॉक्टर डॉक्टर को डाकू बोलते हैं।
हम्म।
पहले डाकू आके छुरा उरा मांग के हमारा ले ले जाते थे सोना गहना जो भी होता है, अभी वो छुरा मार के हमारे ऑपरेशन के नाम में मार भी देते हैं और हमारे तो बिक जाते हैं खेत। तो ये बताइए क्या क्या मतलब ऐसी सीधी सीधी बात वो बोलती थी कि आपको तो आपको तो कुछ कर ही नहीं सकती ना। आप ये बताइए आप सही काम कर रहे हैं या हम लोग कर रहे हैं? मैं रोटी उगा रही हूँ, अपने बच्चे को अच्छा खाना दे रही हूँ, हैं, ये ज़्यादा ठीक काम है कि नहीं है बजाय आपके?
हम्म। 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 हम्म।
तो <laughs> ऐसे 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 सवाल, तो बहुत बड़े प्रश्न लगाए। और फिर एक कुल, फिर हम लोगों ने इसके बारे में थोड़ा शोध भी किया, तो ये बात सही सब जगह सब जगह निकल के आई। और इसी से कि बहुत शिकायतें थी उनको, दो तीन तीन तरह की तो मुख्य शिकायत थी। एक तो ये थी कि जो हमारा पढ़ा लिखा और जो अनपढ़ बच्चे में बहुत जो फ़र्क है, वो ईमानदार है ज़्यादा, जो गया नहीं स्कूल वो ईमानदार है, और जो पढ़ा लिखा है उनको कहते हैं ये पटवारी जी नहीं, ये पढ़ाई लिखाई जो है ना, इससे बेईमानी शुरू हुई है।
हम्म। हम्म।
पहले बोलने का वज़न होता था, ज़बान का वज़न बोलते हैं, वज़न होता था, हमने बात दे दी, कह दी है ना, तो मान लेते थे लोग।
हम्म। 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 हम्म।
वो भी था, कुछ डर भी होता था, दूस भगवान की देख लेगा, ये बुरा होगा, देवी देवता दे ठीक नहीं करेंगे तो वो देख लेंगे हमको, ये अच्छा नहीं होगा। और अब तो ऐसा है कि वो तो बेईमानी करने में, वो तो जो पढ़ लिख गया वो बेईमानी करता है, साफ साफ बात है उसके हिसाब से।
हम्म। हम्म।
तो ये भी नहीं है, ईमानदार भी नहीं रहा बच्चा, काम में मदद करे, इज्जत करे, हम लोगों का मद, घर में कुछ करे, हमसे ठीक तरह से बोले, दादा दादी दादी से अच्छी तरह बोले, वो भी नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
और हमने तो देखे बच्चों को कोई नौकरी वोकरी मिलने की तो उम्मीद है ही नहीं, क्योंकि ऐसे ही पढ़े हैं, जो पढ़ लिख के भी आते हैं कॉलेज वॉलेज करके, वो तो खाली आ, उनको लगता है कि घर का काम, खेती का काम, हाथ से काम करना एक छोटी बात है। अब पढ़ लिख गए वो तो काम के नहीं रहे ना, वो काम के बिल्कुल नहीं रहे।
हम्म।
तो आप ये बताइए आपको क्या, कैसी, आप खुद सोचिए, आप ठीक कर रहे हो या हम ठीक कर रहे हैं, ऐसे करके। और औरतें तो बहुत बोलती थी,
<laughs> बहुत।
और कई कई, अब मैं कैसे बताऊं, ये भी कहती थी आपका Mussoorie में कुछ भी, वो कहेंगी कि एक दिन टीवी देख रही थी तो कुछ जिम विम देख, मतलब मैं यहीं था तब यहाँ इस कमरे में, तो वो आती थी, वो मेरी मित्र बन गई थी, तो कहेगी ये तो
हाँ। हम्म।
ये क्यों, ये क्या कर रही है? मैंने कहा ये ना अपने शरीर को ठीक करने के लिए वो कर रही है, व्यायाम कुछ कर रही है। तो उसने कहा क्यों वो नहीं, वो नहीं करती, आ, मतलब वो करते हैं ना हमारे यहाँ जाके लकड़ी काटना, लकड़ी लाना, ये सब नहीं आता उसको।
लकड़ी हाँ।
मैंने कहा नहीं आता होगा तभी। <laughs> अब ये मैं फिर कहने लगी वो भी घास के लिए भी नहीं जाती, वो ये करने की भी, तो करते क्या हैं फिर आपको पै, अपने पैसे, उसको ये हैरानी हो गई कि अपने पैसे खर्च करके शरीर का व्यायाम हो रहा है इस तरह की।
हम्म। हाँ। ओहो।
उसको उसको ये बातें अजीब लगी। उसने कहा हम तो तभी जाते हैं पहाड़ में चढ़ने या वो करने, कुछ खे लकड़ी ले आए या फिर घास ले आए।
हाँ। हम्म।
ये कैसी दुनिया, मतलब उसको समझ नहीं आ रही थी बहुत बात। ये भी कहने लगी कि एक ताले वाली की भी बात कहने लगी कि हाँ, कई कई हैं, छोड़िए तो बहुत सारी लंबी हो जाएंगी।
ठीक है, नहीं
हाँ।
बहुत धन्यवाद।